किसान भाइयों, मैं हूं कृषि विशेषज्ञ और मैं आप सभी को स्वागत करता हूं खेतीबाड़ी से जुड़ी इस YouTube channel Unnat Farming में। किसान भाइयों, प्रो ट्रे में नर्सरी उगाना काफ़ी अच्छा और सुविधाजनक प्रोसेस माना जाता है, क्योंकि इस विधि में पौधे काफ़ी अच्छे और स्वस्थ तैयार होते हैं और समय भी कम लगता है, क्योंकि इसमें हम लोग इन्वायरमेंट यानी कि वातावरण को कंट्रोल कर पाते हैं। वातावरण को कंट्रोल करने के लिए हम लोग शेड नेट या फिर पॉली हाउस के अंदर में नर्सरी तैयार करते हैं। तो किसान भाइयों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि मौसम के अनुसार आपको किस तरह का स्ट्रक्चर तैयार करना चाहिए जिससे आप पौधे काफ़ी अच्छे और काफ़ी कम समय में तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। कि गर्मी के दिनों में हमेशा शेड नेट का ही हम प्रयोग करेंगे। आप देख सकते हैं ये ग्रीन शेड नेट स्ट्रक्चर है। इसी तरह का आपको स्ट्रक्चर बना लेना है और ध्यान रहे कि ग्रीन शेड नेट का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ आपको गर्मी के दिनों में ही करना है, क्योंकि किसान भाई इसे ग्रीन हाउस समझते हैं और इसका प्रयोग हमेशा करते हैं। तो आपको इसका प्रयोग सिर्फ और सिर्फ गर्मी के दिनों में ही करना है, क्योंकि इसका काम धूप को रोकने का होता है और अंदर के वातावरण को थोड़ा ठंडा बनाए रखने का काम ये करता है। किसान भाइयों, इन बातों को आपको समझना काफ़ी आवश्यक है, तभी आप अच्छे तरीके से मैनेजमेंट कर सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं ठंड के मौसम में। तो ठंड के मौसम में बाहर का वातावरण काफ़ी ठंडा हो जाता है, जिसकी वजह से पौधों का विकास काफ़ी कम हो जाता है, काफ़ी स्लो हो जाता है। और इससे बचाने के लिए हमें जहाँ पे नर्सरी तैयार कर रहे हैं वहाँ का वातावरण थोड़ा गर्म करना पड़ेगा, जिससे कि पौधों का विकास अच्छे से हो। तो इसके लिए हमें पॉली हाउस का यूज करना पड़ता है, यानी कि ऊपर में जो मटेरियल हम लोग यूज करेंगे, जो क्लैडिंग मटेरियल हम लोग यूज कर रहे हैं, वो हमें प्लास्टिक का यूज करना है, जिससे कि वातावरण अंदर का गर्म होगा और पौधों का विकास काफ़ी अच्छा होगा और समय भी कम लगेगा। तो किसान भाइयों, ठंड में आपको पॉली हाउस का यूज करना है। आप देख लीजिए पॉली हाउस का स्ट्रक्चर ऐसा होता है। इस तरह से आपको एक स्ट्रक्चर तैयार कर लेना है जिसके अंदर में आपको नर्सरी तैयार करना है। अब बात करते हैं बरसात के मौसम में। किसान भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं कि बरसात में काफ़ी समस्या होती है नर्सरी तैयार करने में, क्योंकि वर्षा होती है, बरसात होती है, और जिससे जिससे पानी काफ़ी पड़ता है नर्सरी पे और पौधों के डैमेज होने का चांस काफ़ी बढ़ जाता है, फंगल अटैक ज़्यादा होता है। तो इससे बचने के लिए आपको क्लैडिंग मटेरियल, मतलब ऊपर में सिर्फ आपको प्लास्टिक डाल लेना है। अगर आप ऊपर में प्लास्टिक डाल देते हैं तो पानी नहीं पड़ेगा, जिससे पौधों का विकास काफ़ी अच्छा होगा, अच्छा ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा, टेम्परेचर भी अच्छा खासा बना हुआ रहता है। किसान भाइयों, आशा करता हूं कि अब आप समझ गए होंगे कि नर्सरी के लिए हमें मौसम के अनुरूप किस तरह का स्ट्रक्चर का प्रयोग करना चाहिए।